तुम मुझे टेलेंट दो मैं तुम्हे मन्छ दूँगा ललन टॉप अड्डे का मन्च मन्च जिसपर खड़े हो कर तुम गाना गा सकते हो stand up comedy कर सकते हो mimicry कर सकते हो कोई मज़दार किस्सा सुना सकते हो कविता सुना सकते हो ललन टॉप अड़ा जहां तुम पेंटिंग कर सकते हो, स्केच बना सकते हो, कुछ भी कर सकते हो, जो तुम्हारी कलाकारी को आस्मान पर पहुचा दे साथ में जीच सकते हो, मौके पर लाखों के नाम, तो फिर आईए ललन टॉप अड़े पर दिखाईए अपने हुनर का कमार ललन टॉप अड़ा, एक, दो और तीन नवंबर को इंद्रा गांधी नेशनल सेंटर फॉर आर्ट्स नई दिल्ली में राजकपूर, आवारा, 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 वह सारे टैक्सी वारे, आप कह दो कि आप इंडिया से हैं तो कहता था आप कुछ यहां चाहें छोड़ दूँगा पैसे नहीं लूँगा, आप से, राजकपूर, तीरो है मेरा, सब गाना गाजे थे वह प्रस्टेट कर लिए थ इतना प्यार को कहीं मिला नहीं, तो उन्हें ने मुझे कहा किया तुम यहां पे मेरे साथ काम कर, और रूसी सरकस आ रहा है तो भी तर इंटर्पेटर, वह पूरा सीक्रेंस था एकुछ था, मैंने कुछ दिन काम किया उनके साथ, और लेंट अलोट फ्रमिन जैसे मैं लिख विपरीद बुद्धी, मुझे अनोखी रात में रोल मिल गया, मैंने वो कर लिया, इनको छोड़ दिया, तो वह आज तक मुझे बुरा लग रहा है कि मैं ऐसा क्यूं किया, अगर उनके साथ लगा रहता, तो आज शाहिद में बड़ा अच्छा डिरेक्टर बन रहता, जो क मैं बनना चाहता था, मगर मैं निनाश काले विपरीद बुद्धी बहुत बली घलती ही मुझे के, वो पिक्चर हिट हो गई, उसके बाद एक्टर बन गए, तो राज जी में लास्ट टाइब मिले थे मुझे, जोईले पे बैटे हुए थे, सारी इंडस्ट्री को इंवाइ कहानी किसी ने कही, बहुतों ने सुनी, क्या आपके पास कोई कहानी है, कहानी जो आपको लगता है कि पूरे मुल्क को सुननी चाहिए, ये कहानी आपको लगपती बना सकती है, ललन टॉप अड्डे पर आईए, मौके पर कहानी लिखिए और लाखों के नाम जीतिये, ललन गांधी नेशनल सेंटर फॉर आर्ट्स नई दिल्ली में